हेलो एवरीवन, नमस्कार। मैं अभिनव कुमार दुबे आप सभी का एक बार फिर से Programming Pro चैनल में स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज के इस सेशन में हम आपको NIELIT O Level previous year question paper के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जिसके अंतर्गत हम आपको आईओटी यानी मॉड्यूल M4-R5 का जो जनवरी 21 एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ है उसके पेपर को हम डिस्कस करेंगे। ऑब्जेक्टिव पार्ट को विद एक्सप्लेनेशन हम आपको बताएंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज के इस सेशन को और समझते हैं एक एक क्वेश्चंस को। तो सबसे पहले मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को लेते हैं, जिसके अंतर्गत फर्स्ट क्वेश्चन हम सेलेक्ट करते हैं। इसमें पूछा गया है कि एम क्यू टी टी का पूरा नाम क्या है, यानी M Q T T stands for. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें यहाँ पे समझना ज़रूरी है कि एम क्यू टी टी बिल्कुल एक प्रोटोकॉल्स है, और चूँकि प्रोटोकॉल्स क्या होता है ये हमें मालूम ही है कि प्रोटोकॉल्स का मतलब होता है सेट ऑफ रूल्स, यानी ये प्रोग्राम होते हैं जो कि स्पेसिफिक टाइप के टास्क को, फंक्शंस को परफॉर्म करने के लिए बनाए गए होते हैं। जब हम इंटरनेट यूज करते हैं तो इंटरनेट में बहुत सारे अलग-अलग जो टास्क हैं उनको परफॉर्म करने के लिए छोटे-छोटे जो प्रोग्राम्स बनाए गए होते हैं उन्हीं को हम बोलते हैं प्रोटोकॉल्स। तो चूंकि आईओटी सिस्टम में भी जब हम इंटरनेट को यूज करके डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेज को आपस में कनेक्ट करते हैं तो एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस के बीच में कम्युनिकेशन कराने के लिए, उनके बीच में कनेक्शन एस्टेब्लिशमेंट करने के लिए हमें बहुत सारे अलग-अलग तरीके के प्रोग्राम्स की ज़रूरत पड़ती है, और उन्हीं प्रोग्राम्स को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोटोकॉल्स बोलते हैं। आईओटी सिस्टम में स्पेसिफिक टाइप के जो प्रोटोकॉल्स यूज होते हैं उनके बारे में जानना ज़रूरी है। तो इसके अंतर्गत जो अभी हम लोग एम क्यू टी टी की बात कर रहे हैं, बेसिकली एक मैसेज ट्रांसफरिंग करने वाला ये प्रोटोकॉल है, जो एक लाइटवेट प्रोटोकॉल है, जो मैसेज ट्रांसफरिंग करने के लिए आईओटी सिस्टम में यूज किया जाता है। तो बेसिकली इसका पूरा नाम है मैसेज क्यूइंग टेलीमेट्री ट्रांसपोर्ट। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। अगर यहाँ पे क्यू भी लिखा होता तो भी मैसेज क्यू टेलीमेट्री या message queuing telemetry transport protocol इसका पूरा नाम है। और बेसिकली ये मैसेज ट्रांसफरिंग के लिए आईओटी सिस्टम में यूज किया जाता है। आइए इसके पहले थोड़ा सा हम जो, अ, टीसीपी आईपी मॉडल है जो आईओटी सिस्टम के लिए जो इम्प्लीमेंट किया गया है उसके कुछ बेसिक प्रोटोकॉल्स के बारे में हम जान लेते हैं, क्योंकि इन प्रोटोकॉल से कहीं ना कहीं question, objective question put up होते हैं। तो इसका एक प्रॉपर स्ट्रक्चर मैंने शो यहाँ किया है, आप लोग इसको, अ, देख लीजिए, जिसमें चार लेयर की बात होती है टीसीपी आईपी रेफरेंस मॉडल में, जिसमें हम लोग अगर हाईएस्ट, अ, लेवल की बात करेंगे तो application layer, then transport layer, network layer और लिंक लेयर। ये चार लेयर हैं टीसीपी आईपी रेफरेंस मॉडल के हैं। इसके पहले हमने आपको ओएसआई रेफरेंस मॉडल भी डिस्कस किया था, जिसमें सेवन लेयर होते हैं। तो चूंकि वो प्रोपोज्ड मॉडल है इम्प्लीमेंटेड नहीं है। एक्चुअल में जो हमारा नेटवर्क सिस्टम काम करता है वो बेसिकली TCP/IP reference model को ही फॉलो करता है और TCP/IP reference model में ये चार लेयर डिफाइंड है। अब हर लेयर पे अलग-अलग प्रोटोकॉल इंप्लीमेंट किया गया है जिनका स्पेसिफिक टास्क है, स्पेसिफिक फंक्शंस हैं। एप्लीकेशन लेयर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अलग-अलग प्रोटोकॉल दिए गए हैं, जैसे HTTP, इसको हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल बोलते हैं। बेसिकली ये वेब सर्वर और ब्राउजर के बीच में कम्युनिकेशन इस्टेब्लिश करने के लिए HTTP protocol का यूज किया जाता है। जैसे कि आप लोग देखते भी होंगे, जब आप अपने सिस्टम में किसी वेब ब्राउजर को जब आप ओपन करते हो और कोई भी यूआरएल आप डालते हो लाइक www.google.com, जैसे आप डालकर एंटर करते हो तो एक कंप्लीट यूआरएल एड्रेस बार में शो होता है और उसके पहले लिखा होता है H T T P colon double forward slash W W W dot Google dot co dot in, एक कंप्लीट यूआरएल होता है। तो एच टी टी पी बेसिकली क्या है? एक हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल है जो यूजर के क्लाइंट मशीन से कह सकते हैं, क्लाइंट मशीन या यूजर की जो मशीन है जिसपे क्लाइंट ओरिएंटेड प्रोग्राम इंस्टॉल है यानी ब्राउजर, तो ब्राउजर के द्वारा यूजर अपनी रिक्वेस्ट को गूगल के सर्वर पे भेजता है। जब यूजर जो रिक्वेस्ट एड्रेस बार में दिया होता है उस रिक्वेस्ट को सर्वर तक ले जाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है? HTTP protocol की होती है। जब वो सर्वर पे पर्टिकुलर रिक्वेस्ट जब जाता है, प्रोसेस होता है और सर्वर जो रिजल्टेंट पेज है वो रेंडर कर देता है, तो जो रिजल्टेंट पेज है फिर से क्लाइंट मशीन पे डिस्प्ले करने की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है? HTTP की होती है। तो HTTP basically web server and client के बीच में कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश करने के लिए यूज होने वाला प्रोटोकॉल है और ये IoT सिस्टम में भी इस तरीके से वर्क करता है। सेकंड आप देखेंगे कोऐप दिया है, कॉन्स्ट्रेंट एप्लीकेशन प्रोटोकॉल। एक कॉन्स्ट्रेंट एप्लीकेशन प्रोटोकॉल ये IoT सिस्टम का है बेसिकली, जहां पे low power consumption, low bandwidth base devices के बीच में जो कम्युनिकेशन करनी होती है तो वहां पे यूज होता है कोऐप। इसी तरीके से वेब सॉकेट्स प्रोटोकॉल है। बेसिकली यहाँ पर नेक्स्ट जो है आपका MQTT दिया हुआ है, ये मैसेज क्यू ट्रांसफर, जो मैसेज क्यू ट्रांसफर प्रोटोकॉल जैसे आपका होता है, जो अभी हम लोगों ने telemetry message queue queuing telemetry transport protocol है, जो अभी हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन में बात कर रहे थे। तो मैसेज क्यूइंग कहिए या message queue telemetry transport protocol. इसके अलावा आप देखेंगे XMPP दिया हुआ है। बेसिकली ये XML बेस प्रोटोकॉल होता है, इसका पूरा नाम होता है extensible messaging and presence protocol. इसके अलावा डीडीएस प्रोटोकॉल दिया हुआ है, इसका पूरा नाम है डेटा डिस्ट्रीब्यूशन सर्विस। इसी के अलावा अगर आप नेक्स्ट देखेंगे तो AMQP दिया हुआ है, यानी एडवांस मैसेज क्यू या क्यूइंग प्रोटोकॉल। तो ये बेसिकली एप्लीकेशन लेयर पे काम करते हैं, ये सारे प्रोटोकॉल एप्लीकेशन लेयर के प्रोटोकॉल्स होते हैं। सेकेंड है ट्रांसपोर्ट लेयर। ट्रांसपोर्ट लेयर पे दो प्रोटोकॉल स्पेसिफिकली वर्क करता है, जिस पे टीसीपी नाम सुना होगा आपने, transmission control protocol, and UDP जिसका मतलब होता है यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल। तो टीसीपी और यूडीपी ये ट्रांसपोर्ट लेयर पे काम करता है। बेसिकली पैकेट को एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफर्ड करने के लिए यूज किया जाता है टीसीपी और यूडीपी का। अंतर क्या है कि टीसीपी कनेक्शन ओरिएंटेड होता है, जबकि यूडीपी जो होता है कनेक्शन लेस होता है। कनेक्शन ओरिएंटेड और कनेक्शन लेस का मतलब ये होता है कि यहाँ पर जो भी पैकेट्स ट्रांसमिट होते हैं उसकी एक्नॉलेजमेंट होती है, लेकिन यूडीपी में क्या होता है, चूंकि जो कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल होते हैं इसमें अगर कोई पैकेट ट्रांसफर्ड हुआ उसकी एक्नॉलेजमेंट रिसीवर सेंडर के पास नहीं होती है कि वो पर्टिकुलर पैकेट सेंड हुआ है या नहीं हुआ है। तो ये थोड़े से डिफरेंस है। और TCP UDP basically transport layer का ही प्रोटोकॉल है, दोनों के माध्यम से हम पैकेट्स को एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे ट्रांसमिट करते हैं, बट इनके वे ऑफ वर्किंग जो है उसमें डिफरेंस है। थर्ड अगर हम लोग देखेंगे तो नेटवर्क लेयर है। नेटवर्क लेयर पे IPv4, जिसको इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 4 के नाम से जानते हैं, जो कि एड्रेसेस प्रोवाइड करता है। अगर हम कोई पैकेट कहाँ पे हमें सेंड करनी है उसकी एड्रेस कहाँ से मिलेगा, तो आईपी एड्रेस प्रोवाइड करता है, टीसीपी ट्रांसमिट करने का काम करता है। तो अब एड्रेसेस प्रोवाइड करने की जो टेक्निक यूज होती आ रही है, अभी भी आप यूज करते हो, IPv4 use करते हो, अब IPv6 भी यूज होगा, जिसमें इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 6 है। Difference security point of view से है, इसके जो एड्रेस की लेंथ है उसमें डिफरेंस है। ये 32 बिट बेस एड्रेस होता है, ये 128 बिट बेस एड्रेस होता है। इसके अलावा six L O W P PAN दिया हुआ है, इसका मतलब है lower wireless personal area network. ये भी प्रोटोकॉल है जो पर्सनल एरिया नेटवर्क में यूज होता है, एक लिमिटेड रेंज के लिए यूज होता है। लो बैंडविड्थ के बेस जहाँ पे हमें ट्रांसमिशन करनी होती है वहाँ पे ये एड्रेसेस प्रोवाइड करने का काम करता है। इसके अलावा जो लास्ट लेयर है वो है लिंक लेयर। तो ये बेसिकली यहाँ पे ये सारे प्रोटोकॉल्स हैं। इसमें इंपॉर्टेंट अगर आप जैसे ईथरनेट है तो ईथरनेट को हम लोग लाइन के नाम से भी जानते हैं। ये 802.3 ये याद करने वाली चीज़ होती है कि ईथरनेट जो ये बेसिकली 802 जो था एक प्रोजेक्ट था आई ट्रिपल ई का, जिसको हम लोग institute of electrical and electronics engineer के नाम से जानते हैं, जो एक ऑर्गेनाइजेशन है जो इस तरीके के जो भी हार्डवेयर कंपोनेंट होते हैं या जो डिवाइसेज बनती हैं उनका एक स्टैंडर्डाइजेशन प्रोवाइड करता है, उसका एक स्टैंडर्ड रूल्स प्रोवाइड करता है। वो संस्था आई ट्रिपल ई है। उन्होंने एक प्रोजेक्ट बनाया था जिसके अंतर्गत अलग-अलग तरीके के डिवाइसेज स्टैंडर्डाइज किए गए थे। उसमें से 802.3 जो स्टैंडर्ड है बेसिकली किसके लिए है, वो ईथरनेट लोकल एरिया नेटवर्क के लिए है। इसी तरीके से 802.16 है, वाईमैक्स है, वायरलेस नेटवर्किंग के लिए यूज होता है। इसके अलावा वाईफाई है जिसमें eight zero A two point one one, ये इंपॉर्टेंट है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछ देगा कि वाईफाई का स्टैंडर्ड क्या होता है, तो वहां पे ऑप्शन दिया रहेगा 802.3, 802.16, 802.11। तो 802.11 जो स्टैंडर्ड है किसको डिनोट करता है, वाईफाई को करता है। 802.3 किसको डिनोट करता है, ईथरनेट को करता है। ये इंपॉर्टेंट एंड रिमार्केबल पॉइंट है जो आपको जाननी चाहिए। तो इस तरीके से फिर ये आपका low rate wireless personal area network जो एल आर डब्ल्यू पैन है, इसकी स्टैंडर्ड 802.15.4 है। तो ये बेसिकली फिजिकल लेयर एक तरीके से कह सकते हैं, लिंक लेयर पे काम करता है। चार लेयर होते हैं और आईओटी सिस्टम में ये सारे प्रोटोकॉल इंपॉर्टेंट हैं, कहीं ना कहीं objective question point of view से and descriptive question point of view से भी ये इंपॉर्टेंट है। तो उम्मीद करता हूं कि अब आपको प्रोटोकॉल्स की बात समझ में आ गई होगी और आईओटी सिस्टम में जो प्रोटोकॉल्स यूज होते हैं स्पेसिफिकली इन्हीं प्रोटोकॉल्स का ज़्यादा यूज किया जाता है। आइए आगे बढ़ते हैं और हम लेते हैं अब सेकेंड क्वेश्चन। सेकेंड क्वेश्चन में पूछ रहा है कि what is the micro controller used in Arduino UNO. जो माइक्रो कंट्रोलर हम यूज करते हैं, आर्डिनो जो बोर्ड हम लोगों ने यूज किया था, तो आप देखते होंगे कि आर्डिनो बोर्ड पे बहुत सारी चिप्स लगी होती हैं, उसमें एक ब्लैक कलर की मेन चिप होती है जिसको हम लोग बोलते हैं माइक्रो कंट्रोलर, और उसका नाम क्या होता है, उस, उस मेन चिप का नाम क्या है, एटी मेगा थ्री ट्वेंटी एट पी, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। आइए क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड में पूछ रहा है कि what does GPIO stand for. तो आईओ देखने से आपको लग रहा है input output, general purpose input output ये पिंस होती हैं, जैसे हम लोग आर्डिनो यूज कर रहे हैं, उसी तरीके से रास्पबेरी पाई एक बोर्ड होता है, बेसिकली वो अपने आप में एक मिनी कंप्यूटर है। आर्डिनो और रास्पबेरी पाई में डिफरेंस यही है कि वहाँ जो आर्डिनो है उसको हम लोग तरीके से वहाँ पर माइक्रो कंट्रोलर लगा होता है, और जो रास्पबेरी पाई है एक तरीके से कह सकते हैं कि वो माइक्रो प्रोसेसर एक तरीके से है, मिनी कंप्यूटर उसको कहा जाता है, it's self a mini computer. उसमें बहुत सारे हमारी पिंस लगी होती हैं जिसको हम लोग जीपीओ पिंस के नाम से जानते हैं, यानी general purpose input output pins. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी।
जनरली रास्पबेरी पाई जो होती है वहां पर 40 पिन्स होते हैं, अलग-अलग इनपुट पिन्स, आउटपुट पिन्स, जिनका अलग-अलग यूज होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ हम लोग लेते हैं। यहाँ पे पूछ रहा है, अभी हम लोग बात कर रहे थे टीसीपीआईपी रेफरेंस मॉडल में, तो देखिए उससे एक क्वेश्चन यहाँ पे पुटअप किया गया है, which of the following is not a TCP IP layer. तो अभी हम लोगों ने एप्लीकेशन लेयर पढ़ा, ट्रांसपोर्ट लेयर भी पढ़ा हम लोगों ने, नेटवर्क लेयर भी पढ़ा, डेटा लिंक लेयर नहीं होता है। बेसिकली ये आपका आंसर इसका क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में पूछा गया है कि which of the following communication medium supports highest data rate. इसमें से सबसे ज्यादा स्पीड किसकी होती है? अगर हम ये सारे मीडियम हैं डेटा ट्रांसमिशन के, ईथरनेट लोकल एरिया नेटवर्क जिसको जानते हैं, ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी है, वाईफाई जो अभी हम डिस्कस कर रहे थे 802.11, तो यहाँ पर ऑप्टिकल फाइबर है जो कि वायर्ड केबल के अंतर्गत आता है, यानी एक तरीके से गाइडेड मीडिया का एग्जाम्पल है, और इसकी स्पीड सबसे ज़्यादा होती है इनमें से, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। सबसे ज़्यादा क्यों होती है? क्योंकि ऑप्टिकल फाइबर की जो टेक्निक होती है वो लाइट सेंसिंग बेस होता है और लाइट की स्पीड सबसे ज़्यादा होती है, तो बेसिकली ऑप्टिकल फाइबर की स्पीड हाईली स्पीड है। और यही रीजन है कि आज के डेट में देख रहे हैं कि जो डिजिटल इंडिया प्रोग्राम है उसका मेन ऑब्जेक्टिव यही है कि रूरल एंड अर्बन एरिया सबको, अ, ऑप्टिकल फाइबर केबल से आपस में कनेक्ट कर दिया जाए, क्योंकि इसकी स्पीड सबसे ज़्यादा है। आइए क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखते हैं। यहाँ पूछा गया आईआईओटी का पूरा नाम क्या है? तो आईओटी का नाम तो हम लोग जानते हैं, इंटरनेट ऑफ थिंग्स। इसके पहले जो आई लगा हुआ है इसका मतलब industrial, industrial internet of things, यानी इंडस्ट्री में जो आईओटी सिस्टम इंप्लीमेंट होता है उसको बोलते हैं इंडस्ट्रियल इंटरनेट ऑफ थिंग्स। जैसे रोबोटिक सिस्टम काम कर रहा है या कोई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उसके अंतर्गत कंट्रोलिंग सिस्टम के लिए आईओटी सिस्टम इंप्लीमेंट किया गया है। तो इस तरीके के जो वहां पे इंडस्ट्री लेवल पे जो कॉम्प्लेक्स आईओटी सिस्टम क्रिएट किया गया है वो basically industrial internet of things है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पूछा गया है क्वेश्चन नंबर सेवन में what are the challenges in IoT. IoT system में क्या-क्या चुनौतियां हैं? तो हम लोगों ने पढ़ा था कि बहुत सारे ऐसे चैलेंजिंग, अ, थिंग्स हैं आईओटी सिस्टम में, जिसमें energy consumption, security one of the major concern है आईओटी सिस्टम के regarding, network congestion, network congestion का मतलब आप समझते हैं ना कि जब, अ, नेटवर्क ट्रैफिक एक तरीके से कह सकते हैं, जब नेटवर्क ट्रैफिक रेज हो जाती है, राइज होती है वहां पर, तो इसको हम बोलते हैं नेटवर्क कंजेशंस। ये आप जनरल नेटवर्क सिस्टम में भी देखते हो, कभी-कभी आप मोबाइल से कम्युनिकेट करते हो, आपको मालूम चलता है कि आपने फ़ोन किसी और को किया है, आवाज़ किसी और की आ रही है, तो वो ड्यू टू नेटवर्क ट्रैफिक के चलते ये कंडीशन रेज होती है, जिसको हम लोग बोलते हैं नेटवर्क कंजेशंस। तो बेसिकली ये सारी चीज़ें आईओटी सिस्टम के साथ भी है ये प्रॉब्लम, तो ये सारी चैलेंजेज हैं और इसका आंसर हो जाएगा ऑल द एबव, यानी क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर डी। आइए हम क्वेश्चन नंबर एट की तरफ बढ़ते हैं।
यहाँ पे एक fill, fill in the blank like एक क्वेश्चन है जिसमें दिया गया है tags, devices, smartphones useful in identification. यानी बेसिकली इनमें से कौन सी टेक्नोलॉजी है जिसको यूज करके हम यानी टैग बेस डिवाइसेस को या स्मार्टफोन्स को हम लोग एक तरीके से ट्रैकिंग करने का काम करते हैं। तो यहाँ पर जो टेक्निक है वो है आर एफ आई डी, ऑब्लिक जो दिया हुआ है N F C. R F I D का मतलब क्या है? रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन, और एन एफ सी का मतलब होता है new field communication, near field, sorry यहाँ पे एन एफ सी है नियर फील्ड कम्युनिकेशन। तो near field communication, radio frequency identification, ये टेक्नोलॉजी है जिसको यूज करके आप डिवाइसेज को, स्मार्टफोन्स को या किसी थिंग्स को, ये टैग बेस होती है जिससे आप ट्रैकिंग करते हो। फॉर एग्जांपल जैसे आप किसी शॉपिंग मॉल में जाते हैं तो वहाँ पे आप देखते हैं कोई अगर आप प्रोडक्ट आपने परचेज किया और बिना बिलिंग काउंटर पे गए यदि आप एग्जिट करने की कोशिश करते हो तो एक अलार्म बजने लगती है और वहाँ पे जो भी सिक्योरिटी होती है आपके पास आती है और पूछताछ करने लगती है। लेकिन यदि आप बिलिंग काउंटर पे जाते हैं तो जो भी आपने प्रोडक्ट लिया उस पर एक टैग लगा होता है, उस टैग को क्या किया जाता है, निकाल दिया जाता है और सेटलमेंट वहाँ पे कर दिया जाता है। तो देन उसके बाद आप एग्जिट करते हैं तो कोई भी अलार्म नहीं बजती है। इसका मतलब यह है कि आपका प्रोडक्ट वहाँ पे प्रॉपर बिलिंग होने के बाद आप बाहर एग्जिट कर रहे होते हो। तो बेसिकली ये ट्रैकिंग करने के लिए भी है, क्योंकि एक शॉपिंग मॉल में हर, अ, प्रोडक्ट के सामने या हर, अ, चीज़ों की निगरानी के लिए हम मैनुअली ज़्यादा सिक्योरिटी तो नहीं लगा सकते, तो ये सारी टेक्निक्स एंड टेक्नोलॉजी को इंप्लीमेंट किया जाता है जिससे एक प्रॉपर ट्रैकिंग की जा सके। तो R F I D and near field communication जो टेक्नोलॉजी है इसका यूज किया जाता है। आइए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ। और देखिए ये भी एक प्रोटोकॉल से है। अभी जो हम लोगों ने एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल की बात किया था उसमें देखिए विच प्रोटोकॉल इंटरैक्ट्स दिया है ना, which protocols interact asynchronously over UDP. जो यूडीपी है यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल है, तो इसमें से बेसिकली जो आपका प्रोटोकॉल है वो है कॉन्स्टेंट एप्लीकेशन प्रोटोकॉल, जो आईओटी सिस्टम में एप्लीकेशन लेयर पे इंप्लीमेंट होता है। जो कॉन्स्टेंट डिवाइसेज होती हैं उनके लिए ये प्रोटोकॉल काम करता है, जैसे लो बैंडविड्थ बेस्ड डिवाइसेज हो गई या आप लो टेम्परेचर सेंसिंग जो डिवाइसेज होती हैं, तो इस तरीके के डिवाइसेज के बीच में कम्युनिकेशन के लिए जो प्रोटोकॉल यूज होता है वो कोएप यूज होता है, जिसको हम लोग कॉन्स्टेंट एप्लीकेशन प्रोटोकॉल बोलते हैं। आइए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 10 पूछ रहा है डब्ल्यू एस एन का पूरा नाम क्या है। तो बेसिकली ये होता है वायरलेस सेंसर नेटवर्क, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा बी। तो इस तरीके से ये मल्टीपल चॉइस के 10 क्वेश्चंस हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीजें समझ में आ गई होंगी। आगे बढ़ते हैं ट्रू फॉल्स की तरफ।
ट्रू फॉल्स में 2.1 का पहला क्वेश्चन है A M Q P uses U D P protocol, जिसको हम लोग एडवांस मैसेज क्यू प्रोटोकॉल, ये यूडीपी प्रोटोकॉल को क्या करता है, यूज करता है मैसेज ट्रांसफरिंग के लिए। तो ये क्वेश्चन क्या है, ट्रू है। क्योंकि मैसेज ट्रांसफरिंग के लिए जो प्रोटोकॉल यूज होता है बेसिकली एम क्यू टी टी या A M Q P use होता है, और वहां पर जब पैकेट्स आपके डिलीवर्ड होते हैं तो बेसिकली वहां यूडीपी प्रोटोकॉल का यूज किया जाता है। तो ये आंसर सही है, ट्रू है। सेकेंड है आर्डिनो प्रोवाइड आईडी एनवायरनमेंट। हम लोगों ने काम भी किया, जब Arduino board and bread board को जब हम लोग आपस में कम्युनिकेट कराते हैं तो उसके लिए हमें एक प्रोग्राम की जरूरत पड़ती है। प्रोग्राम उसके अंदर हम लोग अपलोड करते हैं और उसके लिए हम लोग आईडी इंस्टॉल कर लेते हैं। जैसे हम लोगों ने आर्डिनो आई आईडी 2.0 इंस्टॉल करके काम किया था, तो ये भी आंसर क्या है, ट्रू है। थर्ड क्वेश्चन है Arduino provides only digital inputs. देखिएगा, आपने देखा भी होगा, प्रैक्टिकली करके देखा भी है कि आर्डिनो जो बोर्ड है उसमें इनपुट के लिए डिजिटल इनपुट पोर्ट्स और एनालॉग इनपुट पोर्ट्स दोनों अवेलेबल होते हैं, केवल डिजिटल इनपुट पोर्ट्स नहीं होता है। तो ये क्वेश्चन आपका क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है LCD is a display device. तो एलसीडी हमारी क्या होती है, आउटपुट डिवाइस है, तो ये डिस्प्ले डिवाइस भी बोलते हैं इसको हम लोग। तो ये आंसर क्या है, ट्रू है। क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है कंडीशनल, यानी 2.5 conditional statements can not be used in Arduino programming. तो सोचिए, जब हम लोग आर्डिनो के लिए प्रोग्राम बना रहे थे, जैसे एलईडी हमें पुश बटन के बेसिस पे हाई और लो जब हम प्रेस कर रहे थे तो, तो एलईडी हमारी ब्लिंक हो रही थी। तो जब हम प्रेस कर रहे थे यानी हाई वैल्यू दे रहे थे, तो वहां पे देखिए हम लोग ने कंडीशन क्या लगाया था, इफ लगाया था ना, कि अगर इफ अगर पुश बटन अगर हाई है तो एलईडी क्या हो जाएगी हमारी, हाई हो जाएगी, अगर लो है तो एलईडी हमारी क्या हो जाएगी, लो हो जाएगी। तो यानी हम कंडीशनल स्टेटमेंट वहां यूज करते हैं। यहाँ कह रहा है कैन नॉट यूज, तो ये क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा, यानी वहां पे यूज होता है और यहाँ यहाँ कहा गया can not be used. Question number 2.6 कह रहा है code once written can not be uploaded to Arduino board. जो हम लोगों ने प्रोग्रामिंग की है एम्बेडेड सी के थ्रू, आईडीई पे, आर्डिनो आईडीई पे जब प्रोग्राम हम बनाते हैं तो उसको हमें बोर्ड में क्या करना होता है, अपलोड करना होता है। तो अपलोड तो हम लोग करते हैं और उसी के बेस पे जब हम अपलोड कर देते हैं तो बोर्ड हमारा वर्क करना शुरू कर देता है। तो यहाँ कह रहा है कैन नॉट बी अपलोडेड, इसका मतलब ये क्या है, फॉल्स है। क्वेश्चन नंबर 2.7 है IoT supports both wired and wireless communication. Obviously IoT में हम वायर्ड मीडियम का भी यूज कर सकते हैं, वायरलेस मीडियम भी यूज करते हैं डिवाइसेस के बीच में कम्युनिकेशन कराने के लिए।
दो तरीके की मीडियम यूज होता है, गाइडेड और अनगाइडेड। गाइडेड का मतलब है वायर्ड और केबल, अनगाइडेड का मतलब होता है वायरलेस, जिसमें हम अलग-अलग वायरलेस टेक्नोलॉजी यूज करते हैं। सैटेलाइट कम्युनिकेशन है, माइक्रोवेव कम्युनिकेशन है, वाईफाई कम्युनिकेशन है, ब्लूटूथ है, ये सारे हमारे क्या हैं, वायरलेस कम्युनिकेशन के एग्जाम्पल हैं। वायर्ड में डिफरेंट टाइप्स की जो हम लोग केबल यूज करते हैं, फाइबर ऑप्टिकल केबल यूज करते हैं, ट्विस्टेड पेयर केबल यूज करते हैं, कोएक्सियल केबल यूज करते हैं, ये सारे हमारे वायर्ड कम्युनिकेशन होते हैं। तो ये दोनों ही तरीके की कम्युनिकेशन यहाँ पे सपोर्टेड है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ट्रू। क्वेश्चन नंबर 2.8 कह रहा है cloud is a part of IoT architecture. चूंकि रिमेंबर करिए जब हम लोग आईओटी आर्किटेक्चर की बात करते हैं तो वहाँ पे बेसिकली जो कंपोनेंट की हम बात करते हैं, major component required to construct IoT system, तो वहाँ पे सबसे पहले क्या होना चाहिए, नेटवर्क आर्किटेक्चर की हम लोग बात करते हैं, फिर हम सेंसर्स की बात करते हैं, एक्चुएटर की बात करते हैं, स्टोरेज पर्पज के लिए, प्रोसेसिंग के लिए हमें क्लाउड सिस्टम की जरूरत पड़ती है। तो क्लाउड सिस्टम भी एक क्रूशियल पार्ट है आईओटी सिस्टम का। तो बेसिकली आंसर क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 9 कह रहा है float is a valid data type of embedded C language. Embedded C language में फ्लोट डेटा टाइप क्या एक वैलिड डेटा टाइप है? तो ऑब्वियसली है, हम लोगों ने देखा था वहां पे इंटीजर का मतलब जो 0 टू 9 के कॉम्बिनेशन से जो नंबर बनता है वो इंटीजर नंबर है, और फ्लोट का मतलब जहां पे हम डेसिमल वैल्यूज को भी यूज करते हैं वो फ्लोटिंग वैल्यूज है, दोनों ही सपोर्टेड है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ट्रू। क्वेश्चन नंबर 2.10 कह रहा है embedded C language does not support function calls. Embedded C language में क्या फंक्शन को कॉल नहीं किया जाता है, फंक्शन कॉल सपोर्टेड नहीं है, तो ये सपोर्टेड है, ये आंसर क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। तो इस तरीके से ट्रू एंड फॉल्स के आपके 10 क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। आइए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड जो मैच द कॉलम्स है। मैच द कॉलम्स में सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि एक्स पार्ट में जो टर्म्स दिए गए हैं, इथरनेट दिया गया, अभी हम डिस्कस कर रहे थे इथरनेट को एक तरीके से हम लोग क्या बोलते हैं, लोकल एरिया नेटवर्क यानी वायर्ड नेटवर्क होता है। अब इसमें हम देखेंगे कि कहीं पे इसका एग्जाम्पल है क्या वायर्ड नेटवर्क का, तो देखिए यहाँ पे दिया हुआ ना यूज्ड इन वायर्ड कम्युनिकेशन, क्योंकि लोकल एरिया नेटवर्क जब हम कंस्ट्रक्ट करते हैं तो यहाँ पे बेसिकली इसका वायर्ड कम्युनिकेशन दिया हुआ है। तो 3.1 का जो आंसर होगा used in wired communication ethernet, ये हो जाएगा एच। सेकेंड क्वेश्चन कह रहा है कि ब्लूटूथ, तो ब्लूटूथ जो टेक्नोलॉजी है वो किसके बेस्ड है, वायरलेस कम्युनिकेशन के लिए है। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि क्या वायरलेस कम्युनिकेशन का कहीं पे ऑप्शन है, यूज्ड इन वायर्ड तो हो गया, यूज्ड इन वायरलेस कम्युनिकेशन इसका हो जाएगा आई। नेक्स्ट दिया है एलडीआर। फ्रेंड्स मेरे ख्याल से आपने एलडीआर के बारे में नाम सुना भी होगा, लाइट डिपेंडेंट रजिस्टर होता है, एक सेंसर है। एलडीआर सेंसर का यूज करके बहुत सारे एप्लीकेशंस बनाए जाते हैं, उनमें से सबसे महत्वपूर्ण जो एप्लीकेशन है, जैसे आप चाहते हो कि हम एलईडी को ब्लिंक करें या एलईडी लाइट हम हमारी, अ, ब्लिंक हो जाए, जैसे लाइट कम हो, अंधेरा हो तो हमारी एलईडी ब्लिंक हो जाए, तो वहाँ पे एलडीआर सेंसर्स का यूज किया जाता है, क्योंकि ये लाइट इंटेंसिटी को डिटेक्ट करती है और उसके बेसिस पे एलडीआर सेंसर काम करता है। तो इसका मेजर एप्लीकेशन आप बता सकते हैं कि अगर हमें इस तरीके के आ, कोई सर्किट्स डिजाइन हमने किया है कि जहां पे जैसे डार्क हुआ तो लाइट अपने आप जल जाएगी और जहां पे उजाला हो, लाइट अगर है तो वहां पे लाइट अपने आप क्या हो जाएगी, ऑफ हो जाएगी। तो वहां पे एलडीआर सेंसर्स को आप यूज कर सकते हैं। तो एलडीआर बेसिकली एक सेंसर है, तो यहां पर इसका आंसर हो जाएगा ई, लाइट डिपेंडेंट रजिस्टर, यानी ये लाइट इंटेंसिटी को डिटेक्ट करके वर्क करता है। फिर है डीसी मोटर। डीसी मोटर का आप देख सकते हैं इसका आंसर 3.4 में अगर हम लोग देखें तो इसमें इसका आंसर क्या है, बेसिकली एक एक्चुएटर है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, यानी 3.4 का C. Micro processor and micro controller, अभी हमने बात किया था कि जो माइक्रो कंट्रोलर, जो ऑर्डिनो बोर्ड होता है उस पर माइक्रो कंट्रोलर लगा होता है। जो कंप्यूटर्स हमारी मिनी कंप्यूटर्स यूज होती हैं जिसमें हम लोग डेस्कटॉप कंप्यूटर यूज करते हैं, बेसिकली क्या है, माइक्रो प्रोसेसर है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि इसका यूज्ड इन पर्सनल कंप्यूटर जो दिया है ना पीसी में, तो माइक्रो प्रोसेसर का क्या हो जाएगा, एफ हो जाएगा। भाई डेस्कटॉप कंप्यूटर जो आप यूज करते हो, पर्सनल कंप्यूटर यूज करते हो, उसका मेन जो प्रोसेसिंग डिवाइस है वो हमारा क्या है, माइक्रो प्रोसेसर है। माइक्रो कंट्रोलर कहाँ यूज होता है, ऑर्डिनो में यूज होता है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि कहीं ऑर्डिनो का ऑप्शन दिया हुआ है, use to write Arduino code, ये नहीं है। यहाँ पे दिया है एम, यानी ऑर्डिनो बोर्ड में माइक्रो कंट्रोलर यूज होता है, तो सिक्स का क्या हो जाएगा, 3.6 का एम हो जाएगा। इसके बाद दिया है स्केच। तो फ्रेंड्स आपको ये मालूम होगा जो स्केच होता है बेसिकली कोड को राइट करने के लिए यूज किया जाता है। जैसे हम लोग आईडी जब इंस्टॉल करते हैं, जब कोडिंग करते हैं, तो वहां पे देखिए कि स्केच मेन्यू भी होती है, जैसे आप कोड राइट करते हैं और आप अपलोड करते हो तो अपलोड का एक सिंबल भी बना होता है आइकन के फॉर्म में, और स्केच मेनू में जब आप जाओगे तो वहां पर भी बेसिकली सारे प्रोग्राम को रन करने के लिए, अपलोड करने के लिए भी ऑप्शंस होते हैं। तो sketch is basically use to write the code of Arduino, यानी use to write Arduino code को राइट करने के लिए यूज होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, जे हो जाएगा। आप आईडी इंस्टॉल किए होंगे तो आप देखिएगा स्केचेस बेसिकली आर्डिनो की कोड को राइट करने के लिए यूज होता है। डिटरमाइन पर्सनालिटी, एक क्वेश्चन पर्सनालिटी डेवलपमेंट से है। तो यहां पर बेसिकली एक ऑप्शन दिया हुआ है, ग्रेप वाइन दिया हुआ है। ग्रेप वाइन का मतलब ये होता है कि जब आप अनस्ट्रक्चर्ड वे में कोई पर्सन एक पर्सन दूसरे पर्सन से कम्युनिकेट करता है, इनफॉर्मली जब वो कम्युनिकेट करता है, तो उस तरीके की कम्युनिकेशन को हम लोग बोलते हैं ग्रेप वाइन। तो पहले से टॉपिक अगर कोई डिसाइड नहीं है और उसके नॉट जो डिसाइडेड टॉपिक पहले से डिसाइड नहीं की गई होती है, और ऐसे ही अनस्ट्रक्चर्ड मैनर में या एक तरीके से इनफॉर्मली वे में जब एक पर्सन दूसरे पर्सन से कम्युनिकेट करता है, इंटरेक्ट करता है, तो बेसिकली ग्रेप वाइन कहलाता है और इसका आंसर हो जाएगा एल।
3.9 है टीसीपी आईपी मॉडल। तो टीसीपी आईपी मॉडल में हम लोगों ने फोर लेयर पढ़ा था। कितने लेयर होते हैं? फोर लेयर। अब देखिए यहाँ पे फोर लेयर का ऑप्शन किसमें है? ए में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। और टीसीपी आईपी में चूंकि सेवन लेयर होते हैं तो इसका बी में कितने लेयर दिया हुआ है? सेवन लेयर लिखा हुआ है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी। तो मैच द कॉलम्स के सारे क्वेश्चंस आपके कंप्लीट हो गए। उम्मीद करता हूं कि आपको ये बात समझ में आई होगी। आगे बढ़ते हैं और लास्ट हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ बढ़ते हैं, जो कि फिल इन दी ब्लैंक्स का क्वेश्चन है। अब इसमें देखेंगे एक एक। अब दिया है R F I D is a technology. तो आर एफ आई डी किस तरीके की टेक्नोलॉजी है? अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा था, यानी ये जो टेक्नोलॉजी है बेसिकली टैगिंग, वहां पे टैग यूज होते हैं ना, जो अभी आपको हमने शॉपिंग मॉल में एग्जांपल दिया था कि हर प्रोडक्ट पे एक टैग लिखा होता है, टैग होता है जिसमें इन, हाइड इंफॉर्मेशन होते हैं। तो बेसिकली इसका आंसर क्या हो जाएगा? E, tagging. IoT devices should consume, IoT devices में क्या, अ, जो कंज्यूम होता है, एनर्जी कंज्यूम ले, अ, लेस कंज्यू-, अ, लो कंज्यूम होता है या हाई कंज्यूम होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पे देखिए एच में लो लिखा हुआ है तो ये हो जाएगा एच। आईओटी डिवाइसेज में जो एनर्जी कंज्यूम होती है वो लो एनर्जी की जरूरत पड़ती है। ब्लूटूथ ऑपरेट्स इन रेंज, तो ऑब्वियस है कि लोअर रेंज में ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी का इंप्लीमेंटेशन होता है, तो शॉर्ट रेंज के लिए यूज होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी। शॉर्ट रेंज में ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी वर्क करती है। ब्लूटूथ कंज्यूम्स, अब ब्लूटूथ जो पावर कंज्यूम करेगा, यहाँ कंज्यूम का मतलब है पावर से, तो इसका आंसर आप देखेंगे तो लेस पावर कंज्यूम होगा, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा? के। Wireless speakers works on, wireless speaker किस पे काम करते हैं? ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी पे काम करते हैं। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन क्या दिया हुआ है? ए, ए में क्या लिखा है? ब्लूटूथ। तो जो वायरलेस स्पीकर्स हैं वो भी ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी पे ही काम करता है, तो बेसिकली आपका आंसर ए हो जाएगा। अब 4.6 है वाईफाई हैज स्केलेबिलिटी, तो इसका आंसर अगर हम देखें तो लॉन्ग स्केलेबिलिटी होती है इसकी, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, यानी इसकी रेंज ज्यादा है as compare to Bluetooth. Sensors, sensors क्या करते हैं? इंफॉर्मेशन को सेंस करने के लिए यूज होता है। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो बेसिकली इंफॉर्मेशन को सेंस करता है, रिसीव करता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? जी। 4.7 में जी हो जाएगा, यानी रिसीव करता है, सेंस करता है। IoT data scalability takes care of, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डेटा स्टोरेज, यानी इसका आंसर हो जाएगा सी।
और क्वेश्चन नंबर 9 में है microwave is a signal. Basically ये किस तरीके का सिग्नल है, तो वायरलेस कम्युनिकेशन है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आई। आई में क्या दिया हुआ है, वायरलेस। और क्वेश्चन नंबर 4.10 है फाइबर ऑप्टिक इज, तो फाइबर ऑप्टिक हमारा क्या है, एक वायर्ड नेटवर्क है। तो बेसिकली इसका हम देखते हैं ऑप्शन वायर्ड कहाँ पे है, जे में है, तो इसका क्या हो जाएगा, जे। तो कुल मिलाकर ये JAN'21 में आईओटी के जो पेपर है उसको हमने कंप्लीटली एक्सप्लेन कर दिया है। उम्मीद करता हूँ कि आपको हेल्प करेगा। जो JAN'22 में एग्जाम होना है बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रोटोकॉल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग इसको केयरफुली देखिएगा। फिर मिलते हैं हम आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.